Maharashtra की राजनीति इस समय बड़ी खबर सामने आ रही है। आपको बता दें, Maharashtra विधानसभा चुनाव से ठीक पहले राज ठाकरे ने उद्धव ठाकरे को खुली चुनौती दे दी है। जी हां, इस वक्त की बड़ी ब्रेकिंग। दरअसल राज ठाकरे ने कहा है कि अगर उनकी यात्रा पर आगे एक भी हमला होता है तो शरद पवार और उद्धव ठाकरे प्रदेश में एक भी रैली नहीं कर पाएंगे और विधानसभा चुनाव जो है वो आने वाले हैं। दरअसल Maharashtra विधानसभा चुनाव की अगर बात की जाए तो करीब तीन महीने ही बचे हैं और उससे पहले ठाकरे भाइयों में तकरार बढ़ती हुई नजर आ रही है, जिसका चुनाव पर बड़ा असर देखने को मिल सकता है। विधानसभा चुनाव से पहले अब राज ठाकरे और उद्धव ठाकरे जो है वो आमने सामने आ चुके हैं। दरअसल आपको बता दें कि बीते दिन उद्धव ठाकरे के काफिले पर हमला किया गया। हमले के बाद एमएनएस के कार्यकर्ताओं ने राज ठाकरे के नाम के नारे भी लगाए। वहीं इस मामले में पुलिस ने एमएनएस के करीब चौवालीस कार्यकर्ताओं के खिलाफ मामला भी दर्ज कर लिया। लेकिन इस हमले के बाद राज ठाकरे ने एक खुलासा किया और एक पोस्ट कर उन्होंने खुले रूप से उद्धव ठाकरे को चुनौती दी। इसके साथ ही राज ठाकरे ने कहा कि यह हमला उनके कार्यकर्ताओं की तरफ से बदले की भावना से किया गया, क्योंकि बीड़ में राज ठाकरे की गाड़ी पर उद्धव ठाकरे के समर्थकों ने सुपारी फेंकी थी और उद्धव ठाकरे के नाम का नारा भी लगाया था। उसी का बदला लेते हुए एमएनएस कार्यकर्ताओं ने अब ठाणे में उद्धव ठाकरे की कार पर टमाटर, नारियल और चूड़ियां तक फेंकी। और इस हमले पर राज ठाकरे ने कहा कि अगर कोई उन पर उंगली उठाएगा तो उनके जो कार्यकर्ता हैं वो उन्हें डबल डोज देंगे। बता दें कि एमएनएस अध्यक्ष पहले ही ये घोषणा कर चुके हैं कि वह अकेले ही दो सौ से दो सौ पैंतीस सीटों पर चुनाव लड़ेंगे, जिसका Maharashtra विधानसभा चुनाव में बड़ा असर देखने को मिलेगा। हालांकि लोकसभा चुनाव में राज ठाकरे ने एनडीए को खुलकर अपना समर्थन दिया था, लेकिन अब राहें उन्होंने अपनी अलग कर दी हैं। लेकिन विधानसभा चुनाव में एमएनएस अकेले ही जो है अब चुनाव लड़ने की तैयारी पर है। और राज ठाकरे उद्धव ठाकरे पर निशाना तो साध ही रहे हैं, लेकिन वो इसके साथ ही शरद पवार पर भी जुबानी हमला बोलते नजर आ रहे हैं। तो एक तीर से दो निशाने लगाना चाह रहे हैं राज ठाकरे, उद्धव ठाकरे पर भी, शरद पवार पर भी। राज ठाकरे ने यहां तक कह दिया कि मनोज जरांगे के नेतृत्व में चल रहे मराठा आरक्षण को शरद पवार और उद्धव ठाकरे चुनाव के तौर पर इस्तेमाल कर रहे हैं। दोनों मिलकर मराठवाड़ा क्षेत्र में दंगा भड़काने का काम कर रहे हैं। एक बड़ा सनसनीखेज आरोप लगाया राज ठाकरे ने। साथ ही राज ठाकरे ने शरद पवार और उद्धव ठाकरे को चुनौती भी दी है, चेतावनी भी दी है कि अगर आगे उनकी नवनिर्माण यात्रा के दौरान कोई भी हमला हुआ या फिर बाधा पहुंचाने की कोशिश की जाएगी तो वह Maharashtra में एक भी रैली नहीं कर पाएंगे। आपको बता दें कि Maharashtra में चुनाव जो हैं वो अक्टूबर महीने में हो सकते हैं। विधानसभा चुनाव अभी इनकी तारीखों का ऐलान हालांकि नहीं हुआ है। Maharashtra में कुल दो सौ अट्ठासी विधानसभा सीटें हैं। पिछली बार सबसे ज्यादा सीटें जो है यहां से BJP ने जीती थी। एनडीए में BJP Shiv sena साथ थी, लेकिन uddhav thackeray को CM बनना था, इसलिए उन्होंने राहें अलग कर दी और उसके बाद Shiv sena के भी दो फाड़ हो गए। एकनाथ शिंदे बड़ा फ्रैक्शन लेकर के जो है एनडीए के साथ आ गए और उसके बाद मुख्यमंत्री बनाए गए और अभी मेन Shiv sena का सिंबल जो है वो एकनाथ शिंदे के पास है। दरअसल uddhav thackeray जब महाविकास अघाड़ी सरकार में मुख्यमंत्री हुआ करते थे, उस समय भी राज ठाकरे खासे एक्टिव नजर आए थे और Mumbai में मस्जिदों पर लगे लाउडस्पीकर के खिलाफ लगातार राज ठाकरे अभियान चलाते थे। अभियान चलाने से लेकर अयोध्या दौरे तक राज ठाकरे तरह तरह से uddhav thackeray के हिंदुत्व एजेंडा को चुनौती देते रहे हैं। ये पहली बार नहीं हुआ है। राज ठाकरे की भाषा और सियासी शैली बिल्कुल BJP की लाइन से मेल खाती हुई नजर आ रही थी और लेकिन बाद में वो शांत भी हो गए और अयोध्या दौरा भी स्थगित कर दिया। शायद BJP की तरफ से मिल रहे सपोर्ट की वैलिडिटी जो है वो खत्म हो गई थी, क्योंकि इसके पीछे भी कारण है, क्योंकि BJP ने राज ठाकरे का विकल्प तब तक खोज लिया था और वो विकल्प था एकनाथ शिंदे के रूप में। नौ अगस्त को जब राज ठाकरे का काफिला बीड शहर में एक होटल की तरफ बढ़ रहा था, उसी समय Shiv sena यूबीटी यानी कि उद्धव बाला साहब ठाकरे के कार्यकर्ताओं ने सुपारी और टमाटर फेंककर विरोध किया था राज ठाकरे का। साथ ही उद्धव सेना के समर्थक नारे भी लगा रहे थे, सुपारी बाज चले जाओ, इस तरीके के नारे वहां पर लग रहे थे। और पहले भी ये कार्यकर्ता राज ठाकरे पर uddhav thackeray के नेतृत्व वाली Shiv sena को बर्बाद करने की सुपारी लेने का आरोप लगाते रहे हैं। तो ये पहली बार नहीं हुआ है, पहले भी इस तरीके के आरोप लगते रहे हैं। और अगले ही दिन जब uddhav thackeray का काफिला ठाणे से गुजर रहा था तो उस समय फिर एमएनएस ने जो है अपना बदला लिया। राज ठाकरे की पार्टी Maharashtra नवनिर्माण सेना के कार्यकर्ताओं ने चूड़ियां, टमाटर और नारियल जो है वो फेंके थे। और इस हमले के लिए जैसे मैंने आपको पहले बताया, एमएनएस के जिला अध्यक्ष जो है उनके खिलाफ भी इस मामले में केस दर्ज किया गया है। कुल ऐसे चवालीस कार्यकर्ताओं के खिलाफ केस दर्ज किया गया है। ठीक वैसे ही बीड की घटना के लिए Shiv sena उद्धव बाला साहब ठाकरे के चार कार्यकर्ताओं को इस मामले में जो है पकड़ा गया है। दरअसल देखा जाए तो राज ठाकरे का जो फ्रस्ट्रेशन है वो चरम पर पहुंच रहा है, स्वाभाविक भी है। अब तो Maharashtra नवनिर्माण सेना जो है उसके अस्तित्व पर भी जो है यहाँ पर बचाने की लड़ाई है। राज ठाकरे जो है पहले BJP का विरोध करके और साथ रहकर भी देख चुके हैं, अब तक कुछ खासा रिजल्ट देखने को नहीं मिला है। ले देकर अगर देखा जाए तो Maharashtra विधानसभा में कुछ ज़्यादा सीटें जो है वो नहीं जीत पाते हैं, एक दो विधायक ही निकलते हैं। और पहले uddhav thackeray के मुकाबले वाली समानांतर राजनीति में राज ठाकरे की एक खास अहमियत जो है बनती थी, क्योंकि राज ठाकरे को Shiv sena संस्थापक बाला साहब ठाकरे वाले राजनीतिक मिजाज का जो है वो लगातार माना जाता था कि ये इनकी शैली बिल्कुल बाला साहब ठाकरे से मिलती है। और ये कोई हवा हवाई बातें नहीं थी, बल्कि राज ठाकरे ने Maharashtra की राजनीति में अपना एक खास कद भी अख्तियार किया हुआ था।
राज ठाकरे को असली टैलेंट और uddhav thackeray को पिता की विरासत के कारण राजनीति में आया हुआ नेता ही माना जाता था। जो आजकल जिसको हम नेपोटिज्म का शब्द बताते हैं वो यही माना जाता था। जैसे अभी आदित्य ठाकरे भी आप देख रहे हैं कि रियल अगर कोई उससे निकल करके आया है, है तो वो भी उन्हीं के परिवार से, लेकिन जिसमें वो छवि दिखती है, जिसमें वो वाइब्रेशन दिखता है, वो राज ठाकरे है, बल्कि uddhav thackeray नहीं। दूसरी तरफ दोनों भाइयों में एक बड़ा फर्क भी देखने को मिला है। अपनी राजनीति को स्थापित करने के लिए राज ठाकरे ने जो पुराने शिव सैनिकों की तरह ही जो है एमएनएस कार्यकर्ताओं को वो खुली छूट दी हुई थी। जिस तरीके का पहले पुराने शिव सैनिक जो होते थे Shiv sena के, वो जिस तरीके का वर्चस्व उनका दिखता था वैसा ही कुछ एमएनएस में भी दिखता। लेकिन uddhav thackeray ने पार्टी की पुरानी छवि से जो है इसको आगे ले जाने का प्रयास किया। जब तक BJP के साथ गठबंधन रहा Shiv sena का, तब तक सब कुछ ठीक चल रहा था। दिक्कत तब शुरू हुई जब BJP से अलग होकर के एनसीपी और Congress के साथ हाथ मिलाकर Maharashtra में महाविकास अघाड़ी की सरकार बनी। uddhav thackeray के मुख्यमंत्री रहने के दौरान भी राज ठाकरे ने लगातार विरोध किया और वही तरीका अपनाया था विरोध का जैसे शुरू से राज ठाकरे करते आए हैं। uddhav thackeray का विरोधी होने का उनको कुछ दिन जो है उसका फायदा भी मिला। अब देखना होगा कि चुनाव जो है वो यहां पर काफी ज्यादा दिलचस्प हो चुका है। राजनीति उद्धव वर्सेस राज ठाकरे, शरद पवार वर्सेस राज ठाकरे की है। अब विपक्ष जो है महाविकास अघाड़ी, वो जितना भी बोल ले कि क्या फर्क पड़ेगा, उनकी तो सीटें आती नहीं हैं, वो ज़्यादा जीतते नहीं हैं, एक दो सीट से हमें क्या फर्क पड़ने वाला है। लेकिन अगर आप इसको बड़े परिप्रेक्ष्य में देखेंगे, 200 से 235 सीटों पर चुनाव लड़ने का ऐलान किया है एमएनएस ने। अब इससे क्या होगा कि वोट कटेगा, और अगर वो uddhav thackeray का विरोध कर रहे हैं, शरद पवार का विरोध कर रहे हैं और एकनाथ शिंदे या फिर BJP के खिलाफ कुछ नहीं बोल रहे हैं, तो इससे समझ में आएगा कि वो वोट जो है वो काटने का प्रयास करेंगे शरद पवार, uddhav thackeray यानी कि महाविकास अघाड़ी का। और उसका फायदा किसको होगा? एमएनएस की मान लिया कि सीटें नहीं आएंगी, 200 से 235 सीटों पर अगर वो उतारते हैं और अगर वो कुछ कुछ हजार वोट भी ले जाते हैं तो विधानसभा चुनाव में एक बड़ा असर करेंगे विधान Maharashtra विधानसभा चुनाव में, क्योंकि लड़ाई सीधे उद्धव वर्सेस राज ठाकरे, शरद पवार वर्सेस राज ठाकरे की बनती जा रही है। बहरहाल आपको क्या लग रहा है क्या होगा आने वाले समय में, ये तकरार से किसको फायदा होगा, किसको नुकसान होगा, जो राज ठाकरे कर रहे हैं उसका आने वाले Maharashtra चुनाव में क्या असर देखने को मिलेगा? आपकी इस पर जो भी राय हो आप जरूर हमारे कमेंट बॉक्स में Share करें और बने रहें The News के साथ। धन्यवाद।